हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Nik_mech_tech पर। तो आज से हम लोग एक नया सब्जेक्ट पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है rural development administration and planning. आज की वीडियो में हम लोग यूनिट फर्स्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। और दोस्तों एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से यूनिट फर्स्ट को हम लोग डिस्कस करेंगे उसको पहले समझ लीजिए। हमारे पास यूनिट फर्स्ट का नाम है रूरल प्लानिंग एंड डेवलपमेंट। अब इस यूनिट के पांच पार्ट हैं दोस्तों, छह पार्ट दे रखे हैं हमको, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, हर पार्ट पर एक वीडियो बनाएंगे, यानी कि मैं आपके लिए छः वीडियो बनाऊंगा यूनिट फर्स्ट की। आप छः वीडियो देखना, आपका यूनिट फर्स्ट से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो आज की वीडियो में हम लोग पार्ट फर्स्ट को कवर करते हैं। What is rural development, give the scope and importance of rural development. यानी कि इस क्वेश्चन में हमको बताना है rural development होता क्या है, क्या इसके स्कोप होते हैं और क्या इसकी इम्पोर्टेंस है। तो अगर मैं rural development की बात करूं तो यहाँ पर लिखा गया है दोस्तों, जो रूरल एरियाज़ होते हैं वहाँ पर जो लोग रहते हैं उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करना, उनकी फाइनेंशियल कंडीशन को इम्प्रूव करना, उसी को इन्होंने क्या बोल दिया, rural development बोल दिया। वही चीज़ यहाँ पर लिखी भी है दोस्तों, rural development usually refer to the process, एक ऐसी प्रोसेस होती है improving the quality of life and financial wellbeing of people living outside the urbanise area. ठीक है, जो रूरल एरियाज में लोग वगैरह रहते हैं उनकी लाइफ को अच्छा करना, उनको नए-नए तरीक़ों से रूबरू कराना, नए-नए तरीके बताना, क्या एग्रीकल्चर के नए तरीके होते हैं, उनको अच्छी एजुकेशन देना, उनको अच्छी हॉस्पिटल की फैसिलिटी देना, तो ये क्या है, rural development, गांव का विकास, यही तो है दोस्तों। और सेकंड पॉइंट अगर हम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं ये भी कि rural development is a strategy design to improve the economy and social life of rural poor. तो ये सिंपल सी डेफिनेशन आप लोग लिख सकते हो। अगर हम स्कोप के बारे में डिस्कस करें तो स्कोप इसका एग्रीकल्चर ग्रोथ में स्कोप है और putting up economic and social infrastructure, housing and house site for landless, village planning के अंदर दोस्तों पब्लिक हेल्थ हो गई, एजुकेशन एंड फंक्शनल लिटरेसी। तो ये कुछ स्कोप के पॉइंट हैं, आप लोग लिख सकते हो। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट है दोस्तों इम्पोर्टेंस। अब इम्पोर्टेंस को आप लोग समझिए। देखिए आप लोग जानते हैं about third fourth of India population live in rural areas. Rural area में दोस्तों अबाउट थर्ड फोर्थ इंडिया की पॉपुलेशन रहती है।
Nearly half of the country national income, country की national income is derive from agriculture. कहाँ से डराइव होती है? एग्रीकल्चर से डराइव होती है। और एग्रीकल्चर होता कहाँ पर है? खेती बाड़ी कहाँ होती है? गाँव में होती है, ठीक है। अराउंड सेवेंटी परसेंट ऑफ इंडिया की population get employment through agriculture. और सत्तर परसेंट इंडिया की पॉपुलेशन को जो एम्प्लॉयमेंट मिलता है ना, कहाँ से मिलता है? एग्रीकल्चर से मिलता है। तो देखिए दोस्तों, हमारे देश की किसान जो जितने भी हैं कितने ज़रूरी हैं हमारे लिए, तो उनका विकास होना बहुत ज़रूरी है ना, तो इसीलिए इसकी इम्पोर्टेंस इतनी ज़्यादा है। और bulk of raw material from for industries come from agriculture and rural sector. Rural sector से ही दोस्तों बल्क में इंडस्ट्री के लिए मटेरियल, रॉ मटेरियल वगैरह वहीं से आते हैं, समझ रहे हो, इसीलिए इसकी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। तो ये आप कुछ पॉइंट आप लोग लिख सकते हो। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, explain the need of rural development, कि भाई Rural development की नीड क्यों है, क्यों ज़रूरी है Rural development. तो अगर मैं नीड के बारे में बात करूं दोस्तों, तो सबसे पहला पॉइंट आपको लिखना है, the rural economic support the urban sector by way of supplying milk. भाई देखो, दूध सप्लाई कहाँ से होता है? गांव से होता है। फूड सप्लाई करते हैं, रॉ मटेरियल की सप्लाई करते हैं, इसीलिए hence the backward of rural sector is a major impediment to the overall progress of the economy. आया समझ? सेकेंड पॉइंट आप लोग लिख सकते हो, a major share of population live in rural areas and their development and contribution are very much supportive for nation building activities. जितनी भी नेशन बिल्डिंग एक्टिविटीज़ होती हैं उनमें कितन, किसका सपोर्ट रहता है? रूरल एरियाज़ के लोगों का रहता है। क्योंकि आप लोग जानते हो बहुत मेजर जो पार्ट है हमारा इंडिया का पॉपुलेशन का, वो गांव में रहता है आज भी। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो आप लोग लिख सकते हो improvements in education, health, sanitation in village can help avoid many urban problems. अगर इम्प्रूवमेंट हो जाए दोस्तों, एजुकेशन में इम्प्रूवमेंट हो जाए, हेल्थ सेक्टर में इम्प्रूवमेंट हो जाए, और जो गांव के जो लोग रहते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, अगर उनको जाने की ज़रूरत ना पड़े काम के लिए, है ना, तो बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती हैं। जैसे बैगिंग की प्रॉब्लम, रैक पिकिंग की प्रॉब्लम, रोड साइड स्लमिंग, जो रोड साइड में झुग्गी झोपड़ियाँ आपने देखी होंगी ना, उन सब की प्रॉब्लम हट सकती है, सॉल्व हो सकती है।
Rural urban migration can be reduce if rural areas are developed. और गाँव का एरिया ही डेवलप हो जाएगा दोस्तों तो एक जगह से दूसरी जगह लोग जाते हैं, उसकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी, है ना, माइग्रेशन भी हट जाएगा। तो इसीलिए दोस्तों rural development की ज़रूरत हमें पड़ती है। तो ये कुछ पॉइंट हैं, आप लोग लिख सकते हो। नेक्स्ट अगर हम बात करें discuss the major objective of rural development, कि भाई rural development के ऑब्जेक्टिव्स है क्या बेसिकली, उनको हमको बताना है। तो सबसे पहला ऑब्जेक्टिव क्या है दोस्तों, to improve the productivity and wages of rural peoples. जो लोग होते हैं गांव में उनकी, उनकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाया जा सके और उनकी जो वेजेस होती है, सैलरी होती है, उनको भी अच्छा करा जा सके। To bring about a greater social economic equity, ठीक है, to bring about a special balance in social and economic development. समझ आ रहा होगा आपको, एक बैलेंस क्रिएट कर सके। To guarantee and increase in standard living of the under privilege people. जो दोस्तों अंडर प्रिविलेज पॉपुलेशन है गांव की, जो जिनको अधिकार वगैरह नहीं है, कुछ अधिकारों से वंचित रह जाते हैं, बहुत ज़्यादा गरीब हैं, है ना, जातिवाद से कहीं ना कहीं जूझते हैं, उनको भी गारंटी दी जाए कि भाई एक स्टैंडर्ड आपका भी होगा, ठीक है, ये इसका ऑब्जेक्टिव थे। To improve the basic need, basic need को इम्प्रूव करना, जैसे एलिमेंट्री एजुकेशन हो गई, हेल्थ केयर हो गया, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर हो गया, रूरल रोड्स हो गए, तो ये क्या है इसके ऑब्जेक्टिव। इसीलिए rural development की हमें ज़रूरत पड़ती है। अब यहाँ पर हम लोग कुछ की इशू के बारे में बात कर सकते हैं कि भाई bring out the key issue in rural development. तो देखिए सबसे पहला की इशू है हमारे पास डेवलपमेंट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर। गांव में जो इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है, जो झोपड़ियाँ वगैरह बनी हुई हैं, घर वगैरह बने हुए हैं, उनको डेवलपमेंट करना है। वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी की कमी है दोस्तों, इरिगेशन की कमी है, तो इन सब चीज़ों को ठीक करना है। तो ये एक की इशू है इसका। यहाँ पर लिखा भी है इसके, इसमें थोड़ा सा, there is a lack of infrastructure in rural areas, infrastructure development like electricity हो गया, इरिगेशन हो गया दोस्तों, ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटीज़, इन सब पर एड्रेस करने की नीड है, इन सब पर ध्यान देने की ज़रूरत है सरकार को, ठीक है। ये इसका एक की इशू हो गया। सेकंड अगर हम बात करें रिडक्शन ऑफ पॉवर्टी, है ना, पॉवर्टी में रिडक्शन यानी कि जो गरीबी है उसको भी हटाया जा सके। क्यों? The reduction of poverty is important because rural areas have the maximum poverty. आप लोग जानते हो गांव में बहुत ज़्यादा गरीबी है, उसको भी दूर करना ज़्यादा ज़रूरी है।
Next, development of health facilities, health facilities को भी डेवलप करना है। Rural areas lack proper health facilities, बहुत कम वहाँ पर हेल्थ की फैसिलिटीज़ है दोस्तों। अगर किसी के चोट लगती है या किसी का कोई एक्सीडेंट होता है तो दूसरे गाँव में जाना पड़ता है, उन्हें शहर में जाना पड़ता है दिखाने के लिए, इतने में तो इंसान की डेथ भी हो जाती है। तो हॉस्पिटल की फैसिलिटी, हेल्थ की फैसिलिटी अच्छी होनी चाहिए, इन पे एड्रेस करना चाहिए गवर्नमेंट को। डेवलपमेंट ऑफ प्रोडक्ट रिसोर्सेव है ना, प्रोडक्टिव रिसोर्सेज को भी डेवलपमेंट करना चाहिए। जैसे दोस्तों productive resources of each locality need to develop to the enhance the employment opportunities, ताकि एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ को एनहांस करा जा सके, है ना, बढ़ाया जा सके। This will help finding an alternative mean other than crop cultivation to sustain life. Next और लास्ट हम लोग अगर देखें तो हमारे पास है development of human resources. Human resources की डेवलपमेंट, जैसे there is need to improve the quality of human resource in rural areas. It can be done by improving the literacy rate. ये होगा कैसे दोस्तों? लिटरेसी रेट को इम्प्रूव करके, स्पेशली फीमेल लिटरेसी को, है ना। गांव में बच्चियों को पढ़ने नहीं दिया जाता है, उनको पढ़ा लिखा कर दोस्तों, स्किल डेवलपमेंट कर कर, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग देकर, समझ आ रहा है। तो दोस्तों ये क्या थे इसके की इशू। तो आज की वीडियो में हम लोग इतना ही रखते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, हेल्पफुल लगी है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।